नमस्कार स्वागत है आपका मैं हूँ आपके साथ माधरी कलाल चुनावी रख में सवार होकर हम पटना आरा सासराम उरंगाबाद होते वे पहुंच चुके हैं एतिहासिक नगरी गया ये गया पिंड दान के लिए बहुत मश्चूर जगा है एतिहासिक जगा है तरसल चुनाव की बात करें तो चुनावी दल में शामिल होने वाला हर राजनेता चुनाव हो जाने के बाद जीत लेने के बाद जनता से अपना पिंड छुडाता नजर आता है लेकिन 2020 के इन बहार के चुनाव में वर्चुल रैली करने वाले इन मेताओं को ये मालूम होना चाहिए कि उनके जमीनी हकीकत उनके रियालिटी जनता जानती है और आज हम गया पहुँचकर उसी रियालिटी को आपके सामने रखेंगे टटोलेंगे जनता की नव्स की गया में इस बार किसकी बन रही है सरकार तो चलिए यहां से बढ़ते हैं आगे यह में चुराहा है सकुडिया चुराया जिसको कहते हैं कि इसके बाद एक रोड पत्ना से जाती है एक रोड डोभी और एक रोड गया टाउन के अंदर जा रह प्रसात के टाइम पर हम लोग ऑफ में थोड़े थे और आज थोड़ा सबसे बड़ा यहां सफाई काया है पानी काया बिजली काया निटीश के तो नहीं चाहिए तेड़स्वी और चलेगा कि आई करी बगता है हमको बोट दो हमको बोट क्या देगा बाबा बोट आपको जिंदा रहेगा तमने बोट देगा कि गया जो अतिहासिक नगरी है जहां का विश्णू पद मंदिर जिसमें पित्र पक्ष में एक बड़ा मेला लगता है अतिहासिक रूप से भी और राजनेतिक रूप से भी दोनों ही तरह से महत्वपून हैं सोची कि गया जिले के अंदर गया टाउन जो है वो एक विधान सभाएं आती हैं गया खुद एक लोग सभावी है इसलिए ये जानना जरूरी है कि जहां इतने हजारों की संख्या में लोग पहुचते हो हर साल यहां पर मेला लगता हो कोरोना की वज़े से हो सकता है कि थोड़ी सी यहां इस्थति अभी लोगों के आने की कम हो गई हो ले का है वहां विकास कितना हुआ है जो एतिहासिक और देश का सबसे बड़ा मंदर ये माना जाता है पित्र पक्ष में जहां पिंट दान के लिए लोग पहुचते हैं क्या उस गया में उतना डेवलाप्पेंट हो पाया है जितनी संख्या में यहां लोगों की उम्मीदे हैं तो चलिए सबसे पहले मैं आपको इस मंदर के दर्शन के साथ साथ बता दूँ कि यहां के शद धालू और यहां के जो लोग हैं जो दुकानदार हैं उनकी क्या उम्मीदे हैं सरकार से अबी नेता लों का लगा हुआ है वो यह इलेक्शन का समय इसलिए नेता लोग आ रहे हैं द म्हें ऑ्टर के पहले दर्दर भटकते हैं और पिंट छुड़ा थे हैं हमारे चेतर के प्रेम कुमार जो है बीजेपी के विधायक बस भोट मांगने के लिए हमारे चेतर में आते हैं उसके बाद में इधर चेहरा भी नहीं दिखाते हैं बतादू मैं आपको कि प्रेम कुमार साथ बार विधायक रहे हैं इस इलाके में और इस बार फिर से बीजेपी ने एंडिये के उस इंटैक्ट में बीजेपी जेडियो जहां साथ है बीजेपी ने फिर एक बार उनको टिकट दिया है यहां कितनी समस्या है कुछ मुद्दे हो सफाई उसके बाद में भीजली का वह allí का इहां पर और और फिर समस्या पानी तर्पूरा नहीं हो पाया है आप बताएइए क्या नाम आपका कहा रहते हैं अप नदीपार में आते हैं नदीपार में आते हैं आपको यहां बिहार कि अलग-अलग जिलों से लोग मिल जाएंगे जो आपको पूरा मिजास समझा देंगे बिहार का चुनाव है इस बार चुनाव है इस बार कौन चाहिए नितीश के तेजस्वी नहीं है इसलिए भरोसा नहीं करेंगे तो पिताजी ने बहुत काम किया पंदरा साल लोग कहते है मैं खुद बता दू आरा सासाराम होते हुए जब हम और अंगाबाद बढ़े और फिर गया आए तो उस सड़क में हमें गड़े ज्यादा थे और रोड कम थे तो यहां क्या मतलब क्या इस्तती है अभी यहां पे सरकार को बिहार में कैसे लोग चुनेंगे कैसे कैसे चुनेंगे काम तो कुछ बिहार में हो नहीं रहा है देखिए ठीक है लालू परसाद के टाइम पे हम लोग खौफ में थोड़े थे जिंदिगी हमारी खौफ जद थी और आज थोड़ा सा सुकून यही है कि खौफ नहीं है दर नहीं है तो यही डर हमारा जो पहल कर रहे हैं नहीं मेरे खेल्ण सब्याव अने नहीं किया शिच्छा आप देखैंगे तो हमारा गढ़ हुआ करता था हमारे यहां से इतने इंटलैक्ट्वल हम नहीं दिए आज आँ देखी इस्तिती बत्तर हो चुकी है जुनाव आ रहे हैं सरकार फिर आएंगे सरकार के लोग आएंगे आपके पास बतानी के लिए वोट दीजेगा तो वोट देंगे तो आपके दिमाग में रहेगा ना कि ये काम हुआ था ये नहीं हुआ तो लोगों की रोड और लाइन की ह होती है ये दोनों की अभी दूर्दसा है विहार में सब जगा करीव करीव रोड सबसे बड़ी समस्या है बोजन तक नहीं आते हैं ये गड़ी बोट मांगने कौन देगा है सब हो आप इसका गया के हैं आप गया यहीं बगल में रते हैं अब इस तेमार हैं कि हमको भूट क्या लग रहा है इस बार फिर चुनाव आ रहे हैं तो आप युवा हैं तो इस बार किस से उम्मीद है नीतीश से किते जस्वी से अभी तो पुषपम प्रिया से उमीद है गया में क्याै डे ना कि शेहर हैं अच्छा है कि ज्यादा सब्से ज्यादब कर्णगी है अच्छा है सबसे बीद तेट अच्छान नहीं कि आपको गया है सप्वाई नहीं होती ये बुरी बात है लेकिन ये व्यंग में कहना है अच्छा ये बताइए तो इस बार कौन चाहिए आपको यहां से यहां बीजेपी और कॉंग्रेस की बीज में में मुकाबला होता है प्रेम कुमार जी इतने सालों से यहां विधायक रहे कोई शिकायत है उनसे पुरा पूर सिकाय तो इस बार सरकार किस की चाहिए नितीश की चाहिए तेजस्फी की चाहिए या कोई और नितीश की तो नहीं चाहिए तो राजु कुमार जी कितने साल से दुखाने था और इन 15 सालों में आपने क्या बदलते देखा यहां पर बस कुछ भी यहां पर का सच पूशिए तो बदलाओ नहीं है जो मंदिर के पास एक बातरूम तक तो है नहीं कि जो आप लेडी या जैन्स को लगए तो जाएगा तो कहां रोट के खिनारे खड़े होके करते हैं लोग शूप करके करते हैं अच्छा यहां बातरूम नहीं है आप जराज खोच के देख लिए कि बातरूम है कि नहीं आप तो रिपोटर है आपको खुद समझ में आ जागा कि है कि नहीं क्या क्या काम होना चाहिए यहां अपर सबसे पहले तो बातरूम का मवश्ता होना चाहिए मंदर के आसपास थोड़ा वाफित शहर में क्या दिक् प्रेम कुमार जी 35 साल से यहां पर है बीजेपी के फिर एक बार बीजेपी ने उन्हीं को टिकट दिया है और कॉंग्रेस और बीजेपी के बीच मुख्य मुकाबला है इस बार क्या लग रहा है फिर आप बीजेपी के साथ ही जाने वाले हैं देखिए हम तो नोटा में बो कि एक जगे पर आकर आपको आने के बाद सिंगल रोड मिलती है और वहां पर गड़े हैं तो पूरे बिहार में ही जो सबसे बड़ी समस्या मुझे दिखाए दी वो एक तो सड़क है दूसरे चीज़ शहरों में आप जाईए तो ट्राफिक जाम बहुत होता है रोड जाम की बहुत भेंकर सिती खराब हैं तीसरी चीज़ यह कि यहां पर लोगों को गंदगी ने परिशान कर रखा है जो स्थानी मुद्दे हैं उन में और जो यहां हमें पता चला कि लोग बता रहे हैं तो रोड जाम है बेरोजगारी है पलायन है गंदगी है यह सारी इशूज यह यहां पर स्थानी एशू है कुछ और जगे चलते हैं और वहां पर भी देखेंगे कि जब इस श्रद्धा के जगह से निकल कर इस एतिहासिक नगरी में इस पवित्र स्थान से निकल कर लोग आगे बढ़ते होंगे तो उन्हें गया में क्या नजर आता है चलिए हमारे साथ गया में जब आप एंटर होंगे तो टावर चौक उसके आसपास का मार्केट ऐसे ही मार्केट के बीच में हम मौजूद हैं क्योंकि एक तरफ यहां पर एतिहासिक मंदिर है और दूसी तरफ ऐसे मार्केट हैं छोटे-छोटे जहां पर आम लोग यहां मौजूद हैं के इन से बात करके जानते हैं किस बार इनकी उम्मीदे क्या हैं भाया क्या नाम है आपका मेरा नाम संतोष कुमार है संतोष नहीं लगाते हैं पर अभी खोल के रख दिये हैं क्यों तोड़ा सागबक लगता आप गहा के बोलने में डिश्ट्रफ होता है इसी का लगती है आच्छा आध्यान भी रखी मास्वस लगाई एकर लगा लेटे क्या क्या संवस्या इमें बताये हैं तो लगा लेजा समस्या होई है ऑपनी को टिकट मिला यहां ले तो इंट अवले हैं जो कर रहा है तो और नहीं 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 प्रेम कुमार को अपने पेट भरने कालावा कुछ नहीं आता है मजबूरी में लोग बोट देते हैं प्रेम कुमार को नहीं देते हैं हम लोग बीजेपी को बोट देते हैं हम लोग कभी एक केमपेंज चल रहा है जिसमें लोग छुट कर भी रोध कर रहें लेकिन कोई आप्सरी लिए लास्ट प्रेम कुमार को अपना पेट भरना जानते हैं कुछ नहीं है लोग डॉन हुआ प्रेम कुमार कभी पर tie हैं मोरला में जानने के लिए आपका शेमस्या क्या है प्रोबम क्या है खुँझ Greek लोग क्या कर रहें नई कर रहे हैं वह मतलब नहीं है घाड़ी से आते हैं इसे निकल जाते अप बोट तो आप जान रहे हो दूसरी बात उनके पिताजी के राज में जंगल राज था यह आप जान लिजे लोग का डर था किनेपिंग था चिंच और था क्या नहीं हम लोग तो में बुदा बोट को नोटा जवाने के चक्कर में लगें पहला मैंने बिहार में चुनाएं कि लोग नोटा की तरफ बढ़ रहे हैं ना कोई नहीं चाहिए नहीं हमको नोटा चाहिए इसलिए नोटा चाहिए प्रेम कुछ करने रहा कंडिडेट मेरे नजरम अच्छा है नहीं लास्ट में नोटा बोट तो देना है पढ़ते हैं यह द्याहि हो रही है तो एक्जाम नहीं होते है घो नहीं होते तो लोगों को नितीश देजस्वी और अभी तो आपने नितिश कुमार को छोड़ कर अर नोटा क्या कोई वैल्लीव है नहीं अपनों आपनों जाते हैं तो जिसके भी मैजोरीटी ओगी वोगी आए तो नोटा का तो कोई वैल्यू है नहीं, तो हमारे पास क्या करें, तेजस्वी जो है, अगर हम लोग तेजस्वी का बात करें, तो लालुयादब का बतलब हमें तो उतना experience है नहीं, बट जैसा हम लोग अपने senior से सुनते हैं कि गुंडा रास्ता, तो वो भी हमें नहीं चाहि उसके बाद लोग भूल जाते हैं कि क्या वो बोलेते हैं और क्या नहीं बोलेते हैं, यहां पर सीट मोहन श्रीवास्तव कॉंग्रेस से दी गई है, और प्रेम कुमार जो 35 साल से विधायक है, साथ बार के विधायक, उनको फिर से एक बार टिकेट दी गई, आपका क्या ना जो पढ़ा लिखा हुआ हो, पुद्धी जी भी, आपके रिमा में कोई नाम है कि कोई नेता है, ऐसा जमीन पर यहां काम करता है, इस पार कौन नितीश, तेजस्वी, ऐसे मिला जुला कि नितीश की सरकार भी ठीकी ठीक चल रहा है, कोई इसमें प्रोब्लम नहीं है उनसे, लालू यादव की सरकार नहीं चाहिए, तेजस्वी यादव की सरकार तो आदमी लोग 15 साल जहेल चुका है, मैडम, अब उसके वाद फिर पुना, लोग पुनाविर्टी करना नहीं चाहता है, वाने के बाद फिर भाग सेर का कहानी आपने सुना होगा, कि पिज़ने में ज इस तरह का धारना बैठा हुआ है, कि फिर पुना पुन्राविर्टी ना हो, इसलिए मिला जो इलाके नितिस्तरकार ही ठीक है, चलिए यह गया के वो लोग हैं, जो आम लोग हैं यहां के और वो जमीन की जो बाते हैं, वो आपको बताते हैं, मोहन श्री वास्तव यहां प्रेम कुमार 35 साल बहुत होते हैं, साथ बार के विधायक, और साथ बार के विधायक से भी लोग खुश नहीं हैं, तो यह फिर सोचना पड़ेगा दोनों पार्टियों को, लोग कह रहें कि देखें, हम नोटा की तरफ भी जा सकते हैं, लेकिन अगर नोटा का वैल्यू न ही है, और अगर आप NDA की बात करें, तो इस बग जुस्तती है, जहां NDA अल्रेडी अपना जो गटबंधन है, वो साफ कर चुकी है, लेकिन अप महा गटबंधन में किसको और कौन चुनेगा यहां पर यह देखना होगा, गया में अपकी बार किसकी सरकार में, आज के लिए इतना ही, बिहार के बोध गया से देखिये, अपकी बार किसकी सरकार, 10 अक्टूबर शाम 6 बच कर 25 मिनट पर जी हिंदुस्तान आप, पाच भाशाओं में चुने, अपनी पसंद की भाशा, जी हिंदुस्तान के लाइफ टीवी पर कीजिए, क्लिक, और देश दुनिया की हर खबर पर रखिये, 24 घंटे अपनी नज़ा,